जय महाकाली, जय माँ कामाख्या। आप लोग कैसे मित्रों? आशा करती हूँ आप लोग बिल्कुल सही स्वस्थ होंगे। तो आज आपके लिए बहुत ही खास उपाय लेके आई हूँ, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, कपूर और लौंग। यदि आप भी बहुत ज़्यादा आर्थिक समस्या से गुजर रहे हैं, आपके घर में भी धन लक्ष्मी की प्राप्ति नहीं हो पा रही, आप बहुत ज़्यादा टेंशन में हैं और आप इतने दिनों से परेशान हैं और संघर्ष चल रहा है आपकी ज़िंदगी में, आप किसी भी काम को हाथ लगाते हैं, आपका काम बिल्कुल भी सफल नहीं हो पाता। चाहे आपका व्यापार का हो, चाहे आप शेयर मार्केट में पैसा लगा रहे हैं या आप किसी प्रॉपर्टी में पैसा लगा रहे हैं या किसी भी जगह इन्वेस्ट कर रहे हैं किसी भी व्यापार में और आपका व्यापार अच्छे से चल नहीं पा रहा या आपका व्यापार थोड़ा सा चलता तो है लेकिन ऐसी नज़र दोष हो जाती है कि एकदम ही ठप हो जाता है या ऐसा चलते चलते एकदम ही रुक गया आपका व्यापार। ग्राहक आते हैं, आपकी वाणी भी इतनी गलत हो चुकी है जो कि मतलब आप टेंशन में इतना डिप्रेशन में हैं कि अगर आपसे सामान वो ख़रीद के जा रहे हैं उसके बाद ही अगले टाइम पे फिर वो आ रहे हैं। आने के बाद वो बिल्कुल ही आपका सामान आपको वापस कर रहे हैं और आपने गुस्से में उनको भी कुछ ना कुछ कह दिया, उसके बाद उनके साथ में जो चार ग्राहक और आने वाले थे वो भी नहीं आ रहे। ऐसी किसी ना किसी तरीके से आपका मान प्रतिष्ठा बिल्कुल ही समाज में गिरती जा रही है और बिल्कुल बिल्कुल भी अच्छा नहीं आपके साथ में हो रहा। और या आपकी नज़र दोष आपको लग गया है या आपकी कोई कुंडली का कोई दोष लग गया है और आप इतने परेशान हैं कि आप किसको दिखाएं, क्या करें ऐसे में और ऐसे में कौन सा उपाय करें, जो कि आप बहुत ज़्यादा उपाय भी कर करके थक चुके हैं, बहुत ज़्यादा आप पूजा पाठ भी कर रहे हैं, बहुत से उपाय कर रहे हैं, लेकिन फिर भी कोई भी कामयाबी नहीं मिल पा रही है। तो आज ऐसे ही कुछ मैं आपको खास उपाय बताऊंगी जो कि आप करके अपनी ज़िंदगी और जीवन में बहुत सा बदलाव ला सकते हैं। जैसे कि आपको पता है कि हर घर में इस टाइम पे माँ ने विराजमान किया हुआ है और हर कोई पूजा पाठ कर रहा है और आपने नवमी के दिन से इस मतलब छोटे से उपाय को कर लेना है। एक ये छोटा सा उपाय इतना रामबाण आपको साबित होगा कि आजमाया हुआ है, जो कि मैंने भी आजमाया है और बहुत से ऐसे लोगों ने आजमाया है और वो भी इस चीज़ को करके अपनी ज़िंदगी में बहुत सा बदलाव ला सके हैं। आपके प्रति कोई भी आपका ग्रह अनुकूल नहीं है और आपका कोई भी नज़र दोष हो जाती है या काली शक्तियों का आपके घर में वास हो गया या बुरी शक्तियों का इतना हो गया है, इतनी नेगेटिविटी फैल चुकी है कि आपके घर में कि आप जब सुबह निकलते हैं घर से, उसके बाद जब आप शाम को निकल के फिर अपने घर जाते हैं तो आप इतनी टेंशन में रहते हैं कि आपने ऐसा पूरा दिन में किया क्या, कि क्या कमाया, क्या पैसा लेके गए या क्या आपका बिजनेस चला, और आपको इतना चिड़चिड़ापन, इतना डिप्रेशन हो चुका है कि आप घर में भी आप अपने बच्चों से अच्छे से बात नहीं कर रहे, अपनी वाइफ से अच्छे से बात नहीं कर रहे और बहुत ज़्यादा ही टेंशन में आ चुके हैं कि आप ऐसे में क्या करें।
तो ऐसे में आपका घर का भी बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी फैल चुकी है। आप जहाँ जॉब पे जाते हैं वहाँ पे भी ज़्यादा दिक्कत हो रही है और जहाँ या आप व्यापार कर रहे हैं उस जगह पे भी ऐसी नेगेटिविटी फैल चुकी है जो कि आपका कोई भी कार्य बन नहीं पा रहा। आप जब भी किसी कार्य को हाथ लगा रहे हैं एकदम ही वो कार्य इतनी अड़चन आ जा रही है कि एकदम आपका कार्य रुक जाता है। आप कुछ भी अच्छा सोचते हैं और एकदम सोचते हैं कि मैं कर लूँगा या कर लूँगी और उसके बाद जैसे उस कार्य तक पहुँचते हैं कि अब करने का टाइम आ चुका है, लेकिन ऐसी अड़चन आती है कि एकदम वो रुक जाता है। कोई भी कार्य आपका बन नहीं पा रहा है, सफल नहीं हो पा रहे हैं। आप जिस शिखर तक जाना चाहते हैं, जो चीज़ आप पाना चाहते हैं या आपके मन की इच्छाएँ जो हैं वो एकदम पूरी नहीं कर पा रहे, अपने बच्चों बच्चों की इच्छा नहीं पूरी कर पा रहे, आपको धन की प्राप्ति नहीं हो पा रही है, आप जो चाहते हैं बनना वो बन नहीं पा रहे हैं, आप किसी भी परीक्षा क्षेत्र में रह जा रहे हैं, आप परीक्षा देने जा रहे हैं उसमें एक दो नंबरों से रह जाते हैं, आपका इंटरव्यू क्लियर नहीं हो पा रहा, आपको नौकरी नहीं अच्छे से मिल पा रही है, आपका व्यापार अच्छा नहीं चल रहा, आपकी घर में बच्चों की शादी रुक गई है या आपकी खुद की शादी रुक गई है, उम्र बहुत ज़्यादा ढलती जा रही है, उम्र बहुत ज़्यादा हो गई है, आप चाहते हैं अच्छा जीवन साथी मिले, अच्छा कोई ऐसा रिश्ता आए घर में जो कि आप शादी कर सके या आपकी संजोग नहीं कुंडली के हिसाब से बन पा रहे हैं। बहुत सी ऐसी कमियां, ऐसी बहुत से तकलीफ़ों से आप गुज़र रहे हैं, जो संघर्ष कह लो आप ज़िंदगी का, जो कि आप उससे इतना गुज़र रहे हैं और बिल्कुल भी आप किसी को कह नहीं पा रहे हैं, आप अपने मन की उलझन को बता नहीं पा रहे हैं कि आप धन कहाँ से प्राप्त करें, आपके मंगल कार्य कैसे होने लगे, आपका व्यापार अच्छे से कैसे चलने लगे, आपको नौकरी में तरक्की कैसे मिले या आपका व्यापार बहुत ही अच्छा ऊंचाई पे ले जाना चाहते हैं वो कैसे हो। तो इन सब चीज़ों के लिए एक ही इलाज है जो कि आज आपको मैं बताने वाली हूँ। इस खास उपाय को आपने नवमी के दिन ज़रूर करना है और नवमी के दिन से ही शुरू करना है। आपको धन की प्राप्ति होगी, जो भी आपकी इच्छा होगी वो एकदम पूरी करेंगी माता रानी और आपके सारे कार्य सफल होने लगेंगे और सभी कार्य आपके बनने शुरू हो जाएंगे। तो इस तरीके का आपने उपाय करना है। उससे पहले आपको ये कहना चाहती हूँ कि मेरी वीडियो को लाइक कर लेना, शेयर कर लेना और ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब कर लेना जो भी चैनल पे पहली बारी आते हैं। और यही कहना चाहती हूँ, आगे फिर शुरू करती हूँ आज का कुछ खास उपाय। तो आपने करना क्या है नवमी के दिन से? नवमी के दिन आपने करना है माँ काली की आराधना। माँ काली की सिर्फ जो मैं आपको मंत्र बताऊंगी और जिस तरीके से आपको बताऊंगी, सिर्फ नवमी के दिन से आपने 40 दिन तक आपने ये काम कर देना है। आप देखेंगे कि एकदम आपके सारे कार्य बनने लगेंगे, आपकी सारी जो उलझन थी वो एकदम दूर हो जाएगी, आपके घर में भी पैसा और धन की प्राप्ति होने लगेगी, आपका व्यापार वृद्धि करने लगेगा। तो जानते हैं, जानिए काली माँ की महाकाली, भद्रकाली मंत्र के बारे में। यह मंत्र आपके जीवन में सुख और समृद्धि को लेकर आता है। ओम जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा यातनी स्वा स्वधा नमस्तुभ्यं। ये आपने मंत्र का उच्चारण करना है और कब करना है? रात्रि के समय आपने इसका माँ काली का आगमन करके और माँ काली को संकल्प करके, और कब करना है, कैसे करना है, कल रात को आपने नौ बजे के बाद आप बारह बजे तक के बीच में इस उपाय को ज़रूर करें। आपने बिल्कुल नहा धो के बिल्कुल फ्रेश हो जाएं और या तो आप किसी माँ काली के मंदिर में जाएं या बिल्कुल एकांत में बैठ जाएं और आपने अपने घर में अपने आगे प्रतिमा एक माँ काली की रख लेनी है। उसके बाद आपने एक कटोरी कपूर रख लेना है, लौंग रख लेनी है, बिल्कुल साबुत, टूटी फूटी बिल्कुल भी ना हो। उसके बाद आपने कपूर में एक कपूर लेना है, दो फूल वाली लौंग लेनी है, जला देना है। माँ की आरती करनी है, माँ की पूजा करनी है, फूल पान चढ़ाना है। उसके बाद आपको जो ये मंत्र बोला गया है, इस मंत्र को कम से कम आप ग्यारह बारी या इक्कीस बारी या इक्यावन बारी या एक सौ आठ बारी, जितनी आपकी इच्छा हो, आप बिल्कुल भी ना गिने और उसको बिल्कुल मंत्र को करते जाएं। मंत्र मैं आपको फिर से बता देती हूँ। ओम जयंती मंगला काली भद्र काली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा ध्यातिनी स्वा स्वधा नमस्तुमे। आपने इस मंत्र का उच्चारण इक्यावन बारी या एक सौ आठ बारी ज़रूर कर लेना है। इस मंत्र को जैसे आप करेंगे और कब तक करना है, कल रात्रि के समय से शुरू करना है, बिल्कुल चालीस दिन। एक कपूर जला के, दो फूल वाली लौंग जला के, और किसमें जलानी है आपको नियम बता देती हूँ कि जब आप नहा धो के माँ काली के साथ बैठ के और उसके बाद आप संकल्प उठाएंगे कि आपकी माँ सारी इच्छाएं पूर्ति करेंगी और जो भी आपकी इच्छा है, जो भी आपके कार्य रुक रहे हैं, वो एकदम कार्य पूरे होने लगेंगे। तो आपने चालीस दिन तक इसको करना है और जब आप किसी भी कटोरी में जलाएंगे एक कपूर दो फूल वाली लौंग, तो वो चांदी की कटोरी होनी चाहिए। चांदी की कटोरी में जलाकर ही आपने आरती माँ की करनी है। उसके बाद आपने माँ को हाथ जोड़ना है और जो भी हो सके आपने पेड़ा या खीर का भोग लगाना है माँ को। माँ आपसे जैसे पसंद होंगी और माँ इतनी जल्दी सरल तरीके से पसंद होती हैं कि आपके सारे कार्य सिद्ध होने लगेंगे और आपके सारे कार्य बनने लगेंगे। तो आपको उपाय कैसा लगा? आपकी ज़िंदगी और जीवन में बहुत सा बदलाव आएगा। इस उपाय को करके ज़रूर देखिए। सिर्फ चालीस दिन में आपकी ज़िंदगी में बहुत सा बदलाव आएगा। जो भी आपके कार्य रुके थे वो सारे बनने लगे।